हेलो दोस्तों, नमस्ते। Saroj Ki Kitchen में आपका स्वागत है। आज मेरी किचन में बन रही है चावल की खीर। कोई भी तीज हो, त्यौहार हो, सबसे पहले जो मिठाई हमारे घरों में बनती है वो होती है स्वादिष्ट खीर। तो चलिए इस बार बनाते हैं एकदम अलग और बहुत बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट खीर, वो भी मिनटों में। ऐसी सीक्रेट टिप्स आपको बताऊंगी, ना तो आपको मिल्क पाउडर डालना पड़ेगा, ना ही कंडेंस मिल्क डालना पड़ेगा, घंटों दूध को पकाना भी नहीं पड़ेगा, मिनटों में तैयार होगी। इस खीर को देखने के बाद जब भी आपका खीर खाने का मन हो तो आप फटाफट बना लेंगे, आपको सोचना नहीं पड़ेगा। एकदम यूनिक है रबड़ीदार खीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं चावल। ये चावल मैंने दो चम्मच लिए हैं, वज़न में तीन सौ ग्राम है। हम आधा लीटर दूध की खीर बना रहे हैं। सबसे पहले चावलों को अच्छे से धो लेंगे और पानी हटा देंगे। ये चावल हमने रेगुलर वाले चावल लिए हैं जिनसे कि हम खीर बनाते हैं। अब एक बार पानी और डालेंगे और इन चावलों को अच्छे से धो लेंगे। चावलों को हमने धो लिया है, इन्हें अब पानी डालकर आधा घंटे के लिए भिगो देंगे। खीर हम कुकर में बना रहे हैं, बहुत जल्दी बनेगी और बहुत ही आसानी से बनेगी। हम आधा लीटर दूध की खीर बना रहे हैं। आधा लीटर दूध फुल क्रीम दूध है। खीर बनाने के लिए हमेशा दूध फुल क्रीम ही लीजिए, जब ही खीर टेस्टी बनती है। कुकर को पहले से धोकर ज़रूर लीजिए। एकदम सूखे कुकर में दूध मत डालिए क्योंकि दूध लगने का डर रहता है। दूध हमने कुकर में डाल दिया है। अब गैस का फ्लेम ऑन करेंगे और दूध में उबाल आने देते हैं। ढक्कन इसके ऊपर रख देते हैं जिससे दूध में जल्दी उबाल आ जाएगा। हमारे दूध को पाँच मिनट हो गई हैं, इसमें उबाल आ गया है। हमारे चावलों को भी बीस मिनट हो गई हैं गले हुए। इनका पानी हटा दिया है, इनको खीर में डाल देंगे। खीर के लिए रेगुलर चावल ही काम में लेते हैं, बासमती चावल नहीं लेते हैं। इनकी खीर जल्दी बनती है। अब इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स डालेंगे, जैसे कि दो चम्मच कसा हुआ नारियल, एक चम्मच बारीक कटा हुआ पिस्ता, दो चम्मच बारीक कटा हुआ बादाम और दो पीसों में कटा हुआ काजू। ड्राई फ्रूट आप अपनी मन पसंद से डाल सकते हैं। और अब डालेंगे आधा चम्मच इलायची पाउडर और इनको मिक्स करेंगे और कुकर को बंद कर देंगे।
गैस का फ्लेम लो रखेंगे। से ही सीटी आती है, गैस को बंद कर देंगे। सीटी लगने पर कुकर से दूध बाहर आ सकता है, इसलिए गैस बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। कुकर ठंडा हो गया है और ये देखिए, खीर बिना चलाए ही गाढ़ी और अच्छी खीर बनी है, लेकिन अभी इसमें हमने चीनी नहीं डाली है, चीनी बाद में ही डालते हैं। अब कुकर को वापस से गैस पर रखेंगे और चीनी डालेंगे। चीनी एक चौथाई कप है, वज़न में पचास ग्राम है। चीनी आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा भी कर सकते हो। खीर में हम दो चम्मच मलाई डालेंगे। यह चीनी के साथ उबल कर पक जाएगी और हमारी खीर रबड़ीदार बनेगी। आप और भी रिच बनाना चाहते हैं तो आधा कप कंडेंस मिल्क डाल सकते हैं। चीनी को घोलने के लिए गैस फ्लेम हमने लो रखा है। चीनी गलती है जब तक इसको चलाते हुए कुक करेंगे। इसे कुक होते हुए दो मिनट हो गई हैं। अब गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और आप अब खीर को देखिए, खीर को चमचे से गिरा रहे हैं तो सब चावल और ड्राई फ्रूट साथ ही गिर रहे हैं। ये सारे एक साथ हिल मिल गए हैं। इस खीर को बनाने में सिर्फ पंद्रह मिनट लगी हैं। बढ़िया खीर बनकर तैयार हो गई है। तो अब आपको जब भी खीर खानी हो आप फटाफट बना लेंगे। ये गाढ़ी दिख रही है और अभी गर्म है, ठंडी होने पर और गाढ़ी हो जाएगी। अब इसे प्याले में सर्व करते हैं। इस समय हमारी खीर एकदम परफेक्ट है। खीर ठंडी हो जाएगी, जब हम इसे फ्रिज में रख देंगे तो यह ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। अब इसे आप खाएं तो बॉईल किया हुआ दूध मिला लें और फिर खीर को सर्व करें। हमने खीर प्याले में कर ली है। अब इस पर कुछ ड्राई फ्रूट से गार्निश करेंगे। हमारी खीर बनकर तैयार हो गई है। इसे देखकर ही लग रहा है कि ये कितनी टेस्टी बनी है और ये खीर इतनी जल्दी बनी है। जब आपका मन करे खीर बनाइए और इसे बनाने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो आप बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए खीर आपको कैसी लगी। अगर मेरा चैनल अभी आपने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ जल्दी से कर दीजिए और बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।